हेलो दोस्तों, नमस्ते। Saroj Ki Kitchen में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही डिलीशियस मलाई की रेसिपी, यानी कि Malai Kofta की रेसिपी। इसे Malai Kofta इसलिए कहा जाता है कि इसमें paneer और आलू की बॉल बनाई जाती है, बीच में ड्राई नट्स भरे जाते हैं और उन्हें फ्राई किया जाता है और उन्हें ऐड करते हैं बहुत ही रिच ग्रेवी में। और कोफ्ता ऐसा बनाया जाता है कि वो आपके मुंह में जाते ही घुल जाए, इसलिए इसे कहा जाता है Malai Kofta। तो चलिए देखते हैं कि इसको कैसे बनाया जाता है। सबसे पहले हम ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर हमने दो प्याज लिए, दो टमाटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा और 8-10 लहसुन की कलियाँ और एक हरी मिर्ची ली है। इन सबको मोटा-मोटा काट लिया है। अब हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे, उसे गर्म होने देंगे। कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है। अब इसमें एक चम्मच ऑयल डालेंगे, इसे भी गर्म करेंगे और इसमें डालेंगे एक तेज पत्ता और दो हरी इलायची और रफली चॉप किए हुए प्याज भी डाल देंगे और इन्हें अच्छे से सौटे करेंगे और लहसुन की कलियां भी डाल देंगे, साथ ही अदरक के टुकड़ों को भी डाल देंगे और साथ ही डाल देंगे हरी मिर्ची और सभी को अच्छा सा फ्राई करेंगे चलाते हुए। प्याज को फ्राई करते हुए एक दो मिनट हो गई हैं, ये हमारे हल्के से पारदर्शी से हो गए हैं। अब हम टमाटरों को भी ऐड कर देंगे। इनके साथ ही डाल देंगे थोड़ा सा नमक, जिससे हमारे टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। टमाटरों को अच्छे से भून लेंगे। टमाटर अच्छे से नहीं पकते हैं, ग्रेवी में टमाटरों का स्वाद खट्टा आएगा, क्योंकि हम ग्रेवी में दही का भी यूज करेंगे तो हमारी सब्जी ज़्यादा खट्टी हो जाएगी। इस वजह से टमाटरों को अच्छे से पकाना ज़रूरी है। अब डालेंगे थोड़ा सा haldi powder और आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इन्हें मिक्स करते हुए पकाएंगे। अब हमारे मसाले जले नहीं, इसलिए इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और मिक्स कर देंगे और दो मिनट तक ढककर पकने देंगे ताकि हमारे टमाटर और मसाले अच्छे से पक जाएं। हमारे मसालों को पकते हुए दो मिनट हो गई हैं। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और मसालों को ठंडा होने देंगे। जब तक हमारे मसाले ठंडे होते हैं तब तक हम कोफ्ते बना लेते हैं। यहाँ पर लिए हैं चार छोटी साइज़ के आलू बॉईल किए हुए और ढाई सौ ग्राम paneer.
और थोड़े से काजू और किशमिश। आलू अच्छी तरह से बॉईल किए हुए होने चाहिए। अब इन्हें छोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। अगर आपने आलू अभी उबाले हैं तो उन्हें थोड़ा सा ड्राई होने दें या फिर थोड़ी देर ठंडा करके फ्रिज में रख दें और आलूओं का मॉइस्चर कंटेंट बिल्कुल लो हो जाए और पनीर भी ऐसा ही हो। इसमें भी पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए और पनीर हमेशा फ्रेश ही लें, पुराना पनीर ना लें। fresh paneer को थोड़ा देर फ्रिज में रख लें, बाद में ग्रेट कर लें और फिर इस्तेमाल करें। मॉइस्चर बिल्कुल ना हो। अगर मॉइस्चर कम करना है तो इसमें थोड़ा सा पोहा भी मिक्स कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर आलू और पनीर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पनीर और आलू को अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे ढाई चम्मच कॉर्नफ्लोर। आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं हो तो इसकी जगह आप मैदा का यूज भी कर सकते हो। ऐड करेंगे नमक स्वाद के अनुसार। कॉर्नफ्लोर को अच्छे से मिक्स करना है। हमें खुद फील होने लगता है कि हमारा पनीर का डो एकदम चिकना हो गया है कोफ्ते बनाने के लिए। हमारा डो तैयार हो गया है। अब हम कोफ्ते बनाकर तैयार कर लेते हैं। पनीर डो में से इतना सा डो ले लिया है और इसे दबाकर चौड़ा कर लिया है और ये हमने काजू टुकड़ी और किशमिश ली है। इनमें इस तरह से बंद करके हाथ से गोल गोल घुमाकर लड्डू जैसा बना लेंगे। इसको कोफ्ते की शेप दे देंगे। आप चाहें तो इसे लंबा साइज़ का कोफ्ता बना सकते हैं। मैं इन्हें गोल साइज़ के कोफ्ते बना रही हूँ। हमारा एक कोफ्ता बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसी तरह से दूसरा कोफ्ता बनाएंगे। हमने थोड़ा सा डो हाथ में ले लिया है, इसे उंगलियों से चपटा कर दिया है। इसमें थोड़ी से काजू और किशमिश रखेंगे और चारों तरफ से उठाकर इसको बंद कर देंगे अच्छे से और इसे गोल गोल घुमाकर गोल कोफ्ते की शेप दे देंगे। ये भी हमारा कोफ्ता बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह से हम सारे कोफ्ते बनाकर तैयार कर लेंगे। आप देख रहे हैं हमने हमारे सारे कोफ्ते बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब इन्हें फ्राई करेंगे। ऑयल हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें एक कोफ्ता डालेंगे। अब इन्हें धीरे-धीरे एक-एक करके सारे डालते जाएंगे। जितने कोफ्ते इसमें आ जाएंगे उतने कोफ्ते डाल देंगे। ज़्यादा कोफ्ते नहीं डालेंगे, इन्हें पलट सकें इतने ही डालेंगे। कोफ्ते जब भी फटते हैं कि पनीर को अच्छे से मथा ना हो या आलू मोटे रह गए हों या कॉर्नफ्लोर कम डाला हो।
ये भी हो सकता है कि बहुत ज़्यादा गरम तेल में डाल दिए हों या फिर बहुत कम गरम तेल में डाल दिए। ये चार कारण जिनकी वजह से हमारे कोफ्ते फट कर तेल में बिखर जाते हैं। कोफ्तों को हम पलट पलट कर सेक रहे हैं और हमारे कोफ्ते हल्के गोल्डन हो गए हैं। अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेते हैं और दूसरा बैच भी सेकने के लिए डाल देते हैं। हमारा दूसरा बैच भी सेक गया है, इसको भी प्लेट में निकाल लेते हैं और इन्हें ठंडा होने देते हैं। हमारा मसाला भी ठंडा हो गया है। अब एक मिक्सर जार लेंगे और इसमें इस पके हुए टमाटर प्याज के पीसों को डालकर पेस्ट बना लेंगे। अब गैस पर कढ़ाई रखेंगे, कढ़ाई को गरम करेंगे और एक चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल गरम हो गया है। अब डालेंगे आधा छोटी चम्मच जीरा, दो लौंग, दो छोटे टुकड़े दालचीनी के और एक बड़ी इलायची। और अब इसमें डालेंगे टमाटर प्याज का पेस्ट जो हमने बना कर रखा है, उसे भी डाल देंगे और जार को धोकर थोड़ा सा पानी डाल देंगे, जिससे जार से हमारा सारा मसाला निकल आएगा और अच्छे से पकाएँगे चलाते हुए, जब तक कि ये हमारे मसाले तेल नहीं छोड़ देते। ये मसाले पकते वक्त काफ़ी उछलते हैं और इनके छींटे हाथों पर आ जाते हैं। इस वजह से आप या तो कोई थाली ले लें या मेरी तरह ढक्कन से ढक दें और गैस का फ्लेम लो कर दें और थोड़ी थोड़ी देर में ढक्कन हटाकर चलाते रहें और जैसे ही मसाला भुन जाता है तो छींटे आना बंद हो जाते हैं। तब आप चलाते हुए पका लें। हमारे मसाले पकते हैं तब तक हम दही का मसाला बनाकर तैयार कर लेते हैं। हमने आधा कटोरी दही ली है, इसे फेंट कर लें या मसाला डालकर फेंट लें। अब हम डालेंगे आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच dhania powder, थोड़ा सा haldi powder. वैसे हम haldi powder पहले भी डाल चुके हैं, एक चौथाई चम्मच फिर भी डाल देंगे, इसलिए एक चौथाई चम्मच haldi powder अब डाल रहे हैं और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इधर हमारे मसाले भी पक गए हैं और ऑयल भी छोड़ दिया है। अब हम दही वाले पेस्ट को भी डाल देंगे और मिक्स करेंगे और दही को डालने के बाद तब तक चलाते रहेंगे तब तक हमारे मसाले में बबल्स नहीं आ जाते। दही फट सकती है और फटे हुए दही का सब्ज़ी में स्वाद अच्छा नहीं आता है। दही हमारी पक गई है और इसमें अच्छा सा उबाल भी आ गया है। हमारे मसालों ने ऑयल छोड़ दिया है। अब हम डालेंगे चार चम्मच fresh मलाई घर के दूध की और इसे चलाते हुए एक मिनट तक पकाएँगे और डालेंगे कस्तूरी मेथी एक चम्मच।
इससे सब्ज़ी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अब मसालों को फिर से अच्छे से भून लेंगे। जितना अच्छा मसाला भुनता है, उतना ही अच्छा स्वाद आता है ग्रेवी में। मसाले को भूनते हुए पाँच से सात मिनट हो गई हैं। हमारे मसालों ने ऑयल छोड़ दिया है। अब इसमें डालेंगे आधा गिलास पानी। अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हो। वैसे कोफ्तों की ग्रेवी थिक नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि कोफ्ते ग्रेवी को सोख करते हैं। पकी हुई ग्रेवी में जब भी आप पानी डालें तो गर्म पानी का ही यूज़ करें। हमारी ग्रेवी में उबाल आ चुका है। अब इसमें दो हरी मिर्ची को लंबा लंबा काट कर डाल दिया है। अब हम इसमें हमारे कोफ्ते ऐड कर देते हैं और हल्के हाथ से मिक्स करेंगे और ऊपर से हरा धनिया डालकर गार्निश करेंगे। लीजिए, तैयार है हमारी शाही पनीर कोफ्ता करी। हमारी पनीर कोफ्ता करी बहुत ही टेस्टी बनी है। अब हम इसे प्लेट में सर्व करेंगे और ऊपर से क्रीम से और हरे धनिए से गार्निश करेंगे। हम इसे आप पूड़ी, पराठा, नान किसी के साथ भी खा सकते हैं। हमारे मलाई कोफ्ते बहुत ही सॉफ्ट और रुई जैसे बने हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी बने हैं। तो आप भी कोफ्ते की सब्ज़ी बनाइए और मुझे कमेंट्स करके बताइए कि आपको पनीर कोफ्ते की सब्ज़ी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो दोस्तों एक लाइक तो बनता है और आप मेरे चैनल पर नए हों और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी ही सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द आपके पास पहुंच जाए। धन्यवाद।